नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रिंस पांडे और मैं आप सभी का अपने YouTube channel CodeViser में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों एक बार फिर से हम बात करेंगे अपनी intraday वॉच लिस्ट के बारे में। फिर से मैंने आपके लिए चार नए स्टॉक पिक किए हैं जिनमें मुझे पर्सनली लगता है कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में बहुत ही अच्छे मोमेंटम की उम्मीद है। स्टॉक्स का जो नाम है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहला स्टॉक है बाटा इंडिया, दूसरा है आपका अपोलो हॉस्पिटल, तीसरा स्टॉक है आपका अपोलो टायर और चौथा स्टॉक है आपका कोलपाल। तीन स्टॉकों में हमारी बाइंग पोजीशन आ रही है और चौथा स्टॉक यानी कोलपाल में हम सेल पोजीशन को कंसीडर करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं बाटा इंडिया की। अगर आप हमारे टेलीग्राम सब्सक्राइबर हैं तो आपको मालूम है कि बाटा इंडिया में हमने एक स्विंग पोजीशन दी थी और मैं आज इसे फिर से रिवाइज करने वाला हूं। अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हैं तो बाटा को कंसीडर कर सकते हैं, अपनी पोजीशन को एज इट इज़ होल्ड करके रखें। intraday ट्रेडर्स आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देनी पड़ेगी कि इस समय बाटा का क्या साइकिल है। वीकली टाइम फ्रेम में अगर मैं करूं तो आपको पता चलेगा कि इस समय बाटा इंडिया अपनी नेक लाइन पे ट्रेड कर रहा है और बहुत ज़्यादा संभावना है कि ये नेक लाइन ब्रेक हो जाए। और अगर हम हार्मोनिक के एबीसीडी पैटर्न की बात करें तो उसके अकॉर्डिंग हमें 1940 का टारगेट मिल रहा है। लेकिन वीकली टाइम फ्रेम में हम जब चार्ट देखते हैं तो उसका टाइम भी वैसा ही होता है। ये स्विंग टारगेट है 1940 तक तो जाना चाहिए बाटा इंडिया को अगर ये नेक लाइन ब्रेक हो जाती है। लेकिन जैसा कि आपको मालूम है कि जो आज का वीडियो है वो intraday बेसिस है, यानी हम यहाँ पर कल के लेवल की बात कर रहे हैं कि कल हमें बाटा इंडिया में क्या करना चाहिए। और कल के लेवल को समझने के लिए हमें टाइम फ्रेम चेंज करना है, आवली टाइम फ्रेम में जाना है और बात करेंगे हम 18 जून के हाई के लेवल है 1681। कल के दिन ये फिर से हमारे लिए वैलिड रहेगा। आपको 1682 का लेवल मान के चलना चाहिए। 1682 के ऊपर ही आप बाटा इंडिया में एक बाइंग पोजीशन को कंसीडर करेंगे। आपका स्टॉप लॉस रहेगा 1662 जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है। अगर हम बात करें टारगेट की तो फर्स्ट टारगेट जो आपको मिलता है वो है 1700, सेकंड टारगेट है आपका 1715 और थर्ड टारगेट है आपका 1740। याद रखिएगा कि ब्रेकआउट पर ही कल आप बाटा इंडिया में एक बाइंग पोजीशन को कंसीडर करेंगे। अगला स्टॉक है आपका अपोलो हॉस्पिटल। सबसे पहले आपको डेली टाइम फ्रेम में अगर मैं दिखाऊं तो आपको ये ट्रेंड लाइन देखने को मिलेगी जो कि पूरे ट्रेंड को होल्ड करके रख रही है। अगर 31 मार्च 2020 से हम इस ट्रेंड लाइन के बिहेवियर को फोकस करें तो आपको पता चलेगा कि हर बार इसी लेवल से प्राइस ने बाउंस लिया है और इस समय हम इसी ट्रेंड लाइन पर ट्रेड कर रहे हैं। और अगर हम बात करें फोर्टीन्थ मई की स्विंग लो की, जो कि एक सपोर्ट को क्रिएट करता है, तो आपको पता चलेगा कि अभी भी अपोलो हॉस्पिटल आपका यहाँ एक बुलिश ट्रेंड में है और इस समय बहुत ज़्यादा संभावना है एज पर पास्ट बिहेवियर कि स्टॉक यहाँ से ही बाउंस ले जाए। हमें मालूम है कि डायरेक्शन कहाँ पे है, मार्केट में एक बाउंस लग सकता, अपोलो में एक बाउंस लग सकता है। अपोलो बेरिश जब भी होगा जब 3090 के नीचे क्लोज करेगा। लेकिन जैसा कि मैं अक्सर आपसे कहता हूं कि डायरेक्शन मालूम हो जाने से आप ट्रेडर नहीं बन जाते जब तक आपका एंट्री और एग्जिट पॉइंट सही नहीं होता। और एंट्री समझने के लिए हमें यहाँ पर टू आवर्स के टाइम फ्रेम में जाना है और बात करेंगे आज की मूव की। आज की मूव में अगर आप ध्यान दें तो करीब ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर जो हाई लगा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेवल है three thousand two hundred fifty one, तीन हज़ार दो सौ इक्यावन के ऊपर कल फिर से आप यहाँ पर अपोलो हॉस्पिटल में एक बाइंग पोजीशन को कंसीडर कर सकते हैं। आपका स्टॉप लॉस रहेगा 3238 यानी आज का क्लोजिंग प्राइस। और अगर हम बात करें टारगेट की तो फर्स्ट टारगेट आपको मिलता है करीब 3267, सेकंड है आपका 3282 और थर्ड टारगेट है आपका 3340, 3314। ठीक है, अगला स्टॉक है आपका अपोलो टायर। बिल्कुल सेम आइडिया है, अपोलो में भी सेम कंडीशन है। अगर वीकली टाइम फ्रेम में मैं जाऊं तो आपको भी यहाँ पर एक अप ट्रेंड देखने को मिलेगा और इस पूरे अप ट्रेंड को इस ट्रेंड लाइन ने होल्ड किया है और इस समय हम इसी ट्रेंड लाइन के पास में ट्रेड कर रहे हैं। होगा क्या, या यहाँ से बाउंस लग जाएगा या मार्केट यहाँ से करेक्ट हो जाएगी। लेकिन हम बात करते हैं पास्ट बिहेवियर की, कि यानी डेटा क्या कहता है, पास्ट में क्या हुआ है, और उसी प्रॉपर्टी को सबसे पहले रखेंगे। यानी कल अपोलो में भी एक बाइंग पोजीशन बन सकती है। लेवल जानने के लिए हमें टाइम फ्रेम कम करना है, अगले टाइम फ्रेम में जाना है और यहाँ पर जो बाइंग बनेगी वो बनेगी 228 के अबव, 228 के ऊपर अगर अपोलो ट्रेड करे तो आप यहाँ पर एक बाइंग पोजीशन को कंसीडर कर सकते हैं। स्टॉप लॉस रहेगा 226 यानी आज का क्लोजिंग प्राइस। और अगर हम बात करें टारगेट की तो फर्स्ट टारगेट है 231, सेकंड है आपका 233 और थर्ड टारगेट है आपका 235। अगला स्टॉक है आपका कॉलपॉल और कॉलपॉल को आपने सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम में देखना है और इस समय आपको एक रेंज का ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा। बस क्या है कि कंफर्मेशन चाहिए कि ये सपोर्ट जो कि पहले एक मजबूत रेजिस्टेंस था ये ब्रेक हो जाए, और ब्रेक का लेवल मिलता है आपको करीब 1655 के नीचे। 1655 अगर ब्रेक होगा तो हमें कंफर्मेशन मिलेगी कि ये जो सपोर्ट जोन है ये ब्रेक हो गया है और स्टॉक अब एक नया लो बनाएगा और वहीं पर हमें एक सेल पोजीशन को कंसीडर करना चाहिए। बात करेंगे स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस है आपका 1667 यानी आज का क्लोजिंग प्राइस। और बात करें टारगेट की तो फर्स्ट टारगेट है 1643, सेकंड है आपका 1630 और थर्ड टारगेट है आपका 1618। ये तीनों ही टारगेट आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन कंडीशन है कि प्राइस जो है 1655 के नीचे क्लोज होना चाहिए। तो दोस्तों आज के वीडियो को मैं यहीं क्लोज करूंगा और उम्मीद करूंगा कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।